हेलो class 11th, तो ये units and measurement का सेकंड लेक्चर। अगर पहला लेक्चर नहीं देखे हैं तो उसको देख कर आइए, अच्छे से समझ में आएगा, ठीक ना। यहाँ देखिए क्या है, तो इस लेक्चर को देखने से पहले हम लोग ये देख लेते हैं ना क्या अब तक आपने देखा, मतलब अभी तक क्या क्या देखे। तो आप लोग देखें क्या कि Physics क्या है, तो साइंस का वह ब्रांच है जिसमें हम लोग किसी ऑब्जेक्ट के एक्सटर्नल प्रॉपर्टी के बारे में पढ़ते हैं, यही ना। तो एक्सटर्नल प्रॉपर्टी को रिप्रेजेंट करने के लिए जो आप टर्म इस्तेमाल करते हैं, समझ गए ना, जो वर्ड्स इस्तेमाल करते हैं जिनके रूप में Physics के लॉज व्यक्त किए जाते हैं, जिनका Measurement पॉसिबल होता है, उसको क्या बोले थे हम लोग, फिजिकल क्वांटिटीज बोले थे। और इस चैप्टर में फिजिकल क्वांटिटी के बारे में ही पढ़ना है, ठीक ना। और ये फिजिकल क्वांटिटी कितने तरह के थे, फिजिकल क्वांटिटी क्वांटिटीज कर देते, ठीक है। ये कितने तरह के, तो बेस जिनका संख्या क्या था, सात, याद आया, कौन कौन, लेंथ, मास, टाइम, टेम्परेचर, ठीक ना, और बाकी आप बताएंगे, ठीक है, क्योंकि पहला लेक्चर अगर आप देखे हैं तो आपको पता होगा। वैसे हम एक बार बोल रहे हैं length, mass, time, temperature, electric current, amount of substance, और क्या था, ल्यूमिनस इंटेंसिटी था, यही ना, ये सात। फिर क्या था, डेराइव्ड। डेराइव्ड का संख्या हम लोग लिमिट में नहीं रख सकते, समझ गए, ये बहुत सारा है, मतलब बेस के मदद से जो भी क्वांटिटीज बनते हैं ना वो क्या कराते हैं, डेराइव्ड कहलाते हैं, ठीक है। और बाद में आया था क्या चीज, सप्लीमेंट्री, नहीं सप्लीमेंट्री, इसका कितना संख्या था, तो इसका संख्या था दो, कौन कौन, plane angle and solid angle, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या देखे थे कि किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को जब आप रिप्रेजेंट करने जाते हैं ना, Measurement वैल्यू लिखने जाते हैं, तो दो टर्म से आप रिप्रेजेंट करते हैं, कौन कौन, टर्म वन नंबर वाला था, याद आया कुछ, और दूसरा टर्म था तो लेटर वाला, ग्रुप ऑफ लेटर या फिर कोई सिंबल था, नहीं। नंबर वाला टर्म क्या रिप्रेजेंट करता था, तो वो उसका अमाउंट वो है कितना, जिसको आप लोग क्या कहते थे, मैग्नीट्यूड कहते थे, नहीं यही ना, मैग्नीट्यूड। और लेटर, ग्रुप ऑफ लेटर या सिंबल क्या था, उसको आप लोग क्या बोले थे, यूनिट, जिससे आप पहचान करते थे कि वो कौन सा फिजिकल क्वांटिटी है। जैसे लेंथ के लिए बात करें तो 100 मीटर, यहाँ देखिए ये नंबर वाला टर्म मैग्नीट्यूड, ये यूनिट हो गया, ठीक ना। मास का 2 ग्राम, ये दो क्या है, मैग्नीट्यूड है, और ये क्या हो गया, यूनिट हो गया, यही ना। फिर उसके बाद बहुत सारा चीज देखे थे, पूरा बताएंगे तो, तो लेक्चर ही पूरा हो जाएगा फिर, तो उसको देखिए ना, ठीक ना। उसके बाद यहाँ पर आइए, ज्यादा समझ में आएगा। हम यहाँ बात करेंगे केवल किसका, फिजिकल क्वांटिटी का। और इसमें आप लोग क्या देखे थे, इसको रिप्रेजेंट करने के लिए दो टर्म आया था, एक नंबर वाला टर्म, एक लेटर वाला टर्म। लेटर वाले टर्म को या सिंबल वाले टर्म को, इसको हम लोग क्या बोले थे, यूनिट। और यूनिट के बारे में हम लोग यहाँ देखेंगे तो एक ही क्वांटिटी से क्या है ना, बहुत सारे units हमारे आसपास। जैसे मास का ही बात कर ले तो कोई केजी में मेजर किया, कोई ग्राम में, कोई पाउंड में, देखो एक ही चीज है, मास ही है, लेकिन अलग अलग यूनिट है। लेंथ है तो अलग अलग यूनिट है। तो इन जितने भी units है ना, उसको एक सिस्टम के तहत पढ़ेंगे हम लोग, सिस्टम के तहत, और उसी का नाम क्या है, system of unit. देखिए systems of unit actually में होता क्या तो ये कलेक्शन ऑफ units है जो बेस, डेराइव्ड, सप्लीमेंट्री सबके लिए हम लोग लिखते हैं, ठीक है ना, अपने सहूलियत के लिए, Measurement हमारा आसान हो उसके लिए, ठीक है। तो ये सिस्टम क्या, तो यहाँ लिखा हुआ है क्या कि system of unit is a collection of fundamental and derived units for all kinds of क्या physical quantities. The common systems are given below. जो जनरल सिस्टम है जो हमारे आसपास में जनरली मिलता है वो कौन कौन सिस्टम है, तो FPS है, कौन है FPS और CGS और MKS, ठीक ना। और भी आगे आगे si system जो कि इंटरनेशनली एक्सेप्टेड होगा, ठीक ना। लेकिन फिलहाल ये जो कॉमन एग्जांपल्स देखे हैं हम लोग आसपास में, हम लोग जो कॉमन सिस्टम देखे हैं वो कौन कौन है। FPS, इसका फुल फॉर्म होता है फुट पाउंड सेकेंड। क्या होता है? फुट पाउंड सेकेंड। समझ में आ गया होगा। ये क्या, एक मिनट, ये है foot pound second. F stands for foot, P pound, S second, ठीक ना। या CGS बोलने का मतलब क्या हो गया? CGS system मतलब C stands for centimetre, metre, G gram, ठीक ना। अब फिर से S किसके लिए? सेकेंड के लिए। वहीं MKS का बात करें तो M किसके लिए आया है? तो A आया है किसके लिए? तो मीटर के लिए, ठीक ना। K किलोग्राम, किलोग्राम, और S क्या है? फिर से सेकेंड है, यही ना। मतलब साफ साफ पता चल रहा है कि लेंथ मास टाइम के लिए ये सिस्टम बनाए गए हैं, नहीं लेंथ मास टाइम के लिए, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्या, जैसे FPS सिस्टम अगर कहीं चल रहा है तो वहां पर लेंथ को क्या मेजर करेंगे? फुट में, मास को पाउंड में और टाइम को सेकेंड में। क्लियर है। वहीं अगर कहीं पर CGS सिस्टम चल रहा है यूनिट का तो वहां C मतलब सेंटीमीटर, लेंथ को क्या मेजर करेंगे? सेंटीमीटर में, मास को ग्राम में और टाइम को सेकंड में। और अगर MKS सिस्टम कहीं चल रहा है वहां पर लेंथ के लिए क्या आएगा? मीटर, मास के लिए किलोग्राम और टाइम के लिए सेकंड आएगा। आप देख रहे हैं टाइम का यूनिट क्या है? कॉमन है, सब में सेम है, ठीक ना, याद रखेंगे। क्या ना, सब पहले क्या था कि अपने अपने दुनिया में जो है ना अपने अपने जगह पर आप लोग अपना अपना सब यूनिट इस्तेमाल करते हैं। कहीं FPS चल रहा है, कहीं CGS चल रहा है, कहीं पर क्या चाहिए MKS चल रहा है। फिर बाद में क्या किया गया ना, एक बनाया गया कि एक ऐसा ही सिस्टम हम लोग तैयार करें units का जो सभी जगह पर वैलिड हो, क्योंकि देखो जगह बदलते तो यूनिट बदल जाता, नहीं यहाँ पर क्या होता है, यहाँ FPS चल रहा है, वहाँ CGS चल रहा है, तो प्रॉब्लम होता है। जैसे लैंग्वेज में कैसे है कि हम लोग का डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज है, अलग अलग है, भारत में ही बहुत सारे लैंग्वेजेस बोले जाते हैं, नहीं तो प्रॉब्लम होता है ना। तो वैसे ही क्या कहते हैं ना कि इंटरनेशनल लेवल पर मतलब सभी जगह पर कहीं पर भी हम जाए तो इंग्लिश हर जगह पर चलता है, ग्लोबल लैंग्वेज इंग्लिश को बना दिया गया। वैसे ही क्या ना यहाँ पर है क्या कि एक ऐसा सिस्टम तैयार किया जाए यूनिट का जो सभी जगह पर वैलिड हो, और उसको बोला गया क्या चाहिए, si system, जो कि पढ़ेंगे आगे। SI system, international system of unit है ये, ठीक ना। लेकिन फिलहाल यहाँ पर तो अब आपके पास जो systems of units है, जो कॉमन एग्जांपल है वो कौन कौन है, FPS, CGS और क्या है, MKS।
सीजीएस एफपीएस के तहत क्या चाहिए, लेंथ मास टाइम को क्या क्या मेजर करेंगे, तो रेस्पेक्टिवली क्या फुट पाउंड सेकंड में करेंगे। सीजीएस यहाँ पर सेंटीमीटर ग्राम सेकंड, और यहाँ पर क्या इस तरह से। क्लियर है ना? ये तो देखने वाला चीज है, समझने वाला चीज है कि अगर कहीं पर एफपीएस चल रहा है तो मास को क्या मेजर करेंगे, कहीं पर सीजीएस चल रहा है तो लेंथ को क्या मेजर करेंगे, ये देखने का चीज है। क्लियर? क्लियर? जैसे कोई बोल दिया कि बताओ अगर कहीं पर सीजीएस सिस्टम चल रहा हो, अब आप चीनी लेने गए हैं तो आप क्या क्या यूनिट क्या इस्तेमाल करेंगे, तो सीजीएस चल रहा है ना, चीनी मास है नहीं, तो मास में लेने जाएंगे तो क्या हो जाएगा, तो ग्राम में मांगेंगे। वहीं अगर क्या चल रहा होता है, एफपीएस चल रहा होता है और चीनी ही लेना है तो पाउंड में मांगेंगे नहीं। अगर टाइम वहां पर सेकंड में, अगर बात करें लेंथ का, अगर एफपीएस चल रहा है तो क्या करेंगे, फुट का फुट। क्लियर है ना? यहां देखो, यहां आगे यहां पर तो एसआई का भी बात किए थे कि देखो क्या है ना कि जितना भी नहीं बोले अभी कि इतने सारे सिस्टम ऑफ यूनिट होने की वजह से प्रॉब्लम हो रहा, तो क्या किया गया कि ऐसा सिस्टम तैयार किया गया जो सभी जगह वैलिड हो, जिसको क्या बोला गया, एसआई बोला गया। तो हम लोग को पढ़ने में किसको फायदा है, एसआई को, ताकि हर जगह हर जगह वैलिड हो, नहीं इसलिए। तो si system बोलने का मतलब क्या हुआ, तो international system of units, याद रहेगा, international system of units. तो पहले हम लोग किसका जानना पसंद करेंगे si unit, तो बेस फिजिकल क्वांटिटीज का, क्योंकि अगर बेस का जान गए तो बाकी क्वांटिटीज तो इन्हीं से बने हुए हैं, तो उनका भी निकालेंगे। तो यहां पर जो सामने है वो क्या है कि SI unit and symbol of base physical quantities, जो बेस फिजिकल क्वांटिटी है अपने पास उनका si unit सिंबल के साथ यहां पर दिया हुआ है। बेस फिजिकल क्वांटिटी कौन कौन है, ये कौन सा है, बेस है, ठीक ना। लेंथ, लेंथ का si unit क्या हो जाएगा, मीटर। सिंबल क्या देंगे, ऐसे देंगे एम, ठीक ना। मास के लिए किलोग्राम, सिंबल ये रहा। टाइम के लिए सेकेंड, सिंबल इस तरह से देंगे। अब ध्यान दीजिए कि ये जो लेंथ मास टाइम के लिए है, ये क्या कौन सा सिस्टम था, एमकेएस, याद है ना। एमकेएस सिस्टम में हम लोग लेंथ में को मेजर किए थे क्या में, मीटर में, मास को केजी में और टाइम को सेकंड में। देखो ना वही चीज लिखा हुआ क्या एसआई में, तो हाँ एमकेएस को ही लेंथ मास टाइम जो था ना, MKS unit length mass time के लिए उसी को एसआई में तब्दील कर दिया गया, ठीक है, क्लियर। वहीं पर टेम्परेचर बात करेंगे तो केल्विन, सिंबल क्या देंगे, के, बड़ा के होगा। यूनिट लिखने का तरीका आपको पिछले लेक्चर में सिखाया गया है कि नाम पर अगर होगा तो सिंबल अगर लिखना चाहते हैं तो क्या होगा, बड़ा लेटर होगा। वहीं पर यहाँ स्मॉल के होगा, क्लियर है ना। वैसे यहाँ देखो इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक करंट का यूनिट क्या होगा, एम्पियर, स्मॉल लेटर से लिखा हुआ क्यों, क्योंकि यूनिट लिखने का तरीका यही होता है, आपको पिछला लेक्चर में बताया गया है, ठीक ना। सिंबल के रूप में ए, ठीक। वही अमाउंट ऑफ सब्सटेंस के लिए मोल इस्तेमाल करेंगे, सिंबल ऐसे देंगे। और ल्यूमिनस इंटेंसिटी के लिए कैंडेला, जो कि इस तरह से एकदम याद रखना। और देखो इसमें ज्यादा समझने पर जोर क्या देना है, इसमें, इसमें तो याद रखना है ना, फलाना का नाम क्या है, ये है, तो नाम याद रखेंगे। इसमें जोर क्या देंगे कि नाम क्यों रखा गया, कैसे रखा, कुछ नहीं, ये है लेंथ के लिए si unit क्या होगा, मीटर होगा, सिंबल ऐसे दिखाएंगे। मास का si unit किलोग्राम होगा, सिंबल ऐसे दिखाएंगे। वहीं टेम्परेचर का केल्विन होगा, ऐसे होगा। ल्यूमिनस इंटेंसिटी का कैंडेला होगा, ऐसे दिखाएंगे। एकदम याद रखना है इसको, ये याद रहा। यही साथ आगे 700 क्वांटिटीज बनाएंगे, बहुत सारे क्वांटिटीज बनाएंगे, ठीक ना। तो ये मेन याद रखना, ये बेस है। क्लियर है, याद हो गया? चलो आगे देखते हैं। यहाँ देखो अब क्या है, SI unit with symbol for supplementary physical quantities. अब सप्लीमेंट्री फिजिकल क्वांटिटीज के लिए क्या देखते हैं हम लोग, यहाँ पर एसआई यूनिट और सिंबल के साथ। सबसे पहले सप्लीमेंट्री कौन, प्लेन एंगल बताए थे, प्लेन एंगल, ये एंगल, इस एंगल को का एसआई यूनिट क्या हो जाएगा, रेडियन। या तो ऐसे दिखाइए या तो सी, आधा अधूरा सी दिखाते हैं, हल्का ऐसे दिखाते हैं, ठीक ना, थोड़ा सा मोड़ देना, आप कंप्लीट सी नहीं लिखना, आप देख लिख भी सकते हैं, रेडियन ही गिनाएगा वो। क्लियर है ना? चलिए कोई दिक्कत इसमें। और नेक्स्ट क्या है, सॉलिड एंगल। सॉलिड एंगल ऐसा वाला आइसक्रीम वाला एंगल नहीं, ये इसका क्या होता है यूनिट, स्टेरेडियन होता है, और सिंबल क्या होता है, एस आर। इसमें भी ज्यादा दिमाग लगाना नहीं है आपको, बस ये याद रखना है कि ये सप्लीमेंट्री फिजिकल क्वांटिटीज है और उनका एसआई यूनिट ये है, ठीक ना, क्लियर। चलो हाँ, ये कुछ प्रैक्टिकल units है, इस पर ज्यादा फोकस नहीं बनाए, ठीक ना, क्योंकि हम लोग जो पढ़ाई में शामिल होगा ना प्रैक्टिकल यूनिट नहीं, जो शामिल होता है वो कौन होता है, ये एसआई। और इसमें हाँ कुछ याद रखना होगा, जैसे यहाँ देखो लेंथ के लिए यहाँ दस के पावर पंद्रह इतना है ना, ये मीटर में होगा, ठीक ना, इतना है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, लाइट ईयर। क्या है, लाइट ईयर है। एस्ट्रोनॉमिकल वन ए यू में इतना होगा, ये तो याद करने वाला चीज है, ये आपको याद करना है, इसमें ज्यादा नहीं। एक पाउंड, पाउंड ये कॉमन वाला है, जो जो कॉमन है, जो आपके आसपास ज्यादा इस्तेमाल होता है, बस उसको आपको ध्यान रख लेना है और याद कर लेना है। क्लियर है ना? चलो नेक्स्ट। और वैसे भी अभी लेंथ का Measurement बाकी है, मास का Measurement बाकी है, तो जब लेंथ मास टाइम का अलग अलग आएगा ना तो ये सब आएगा, फिर से रिपीट होगा, इसलिए टेंशन लेना नहीं है। बस आपको चुन कर इसमें से जो सबसे ज्यादा इस्तेमाल होता है, जैसे मीट्रिक टन, ये याद रख लेना है, ठीक ना। यहाँ देखो क्विंटल याद रख लेना है। चलो कौन कौन याद रखना है, ये देखो यहाँ देखो ये लाइट ईयर, ठीक ना, ये याद रख लेना है, ये याद रख लेना है, ठीक, पाउंड, हाँ ये याद रख लेना है, बस इतना याद रखिए काफी रहेगा। और ये तो याद रहता ही है आप लोगों को, नहीं? चलिए देखिए, ठीक, और आगे आएगा ये। हाँ अब है how can we write the units for derived physical quantities. हाँ भाई, बेस का देख लिए, सप्लीमेंट्री का देख लिए, अब बारी किसका, डेराइव्ड का, ठीक है। तो डेराइव्ड का लिखने के लिए बहुत आसान है, पहले तो आपको याद रखना होगा बेस फिजिकल क्वांटिटीज के यूनिट क्या है, ठीक ना, इसलिए क्योंकि बेस से ही बना हुआ है ये, तो उसका याद नहीं रहेगा तो इसका कैसे बनाओगे, नहीं तो ध्यान पहले वो रखना है, वो याद रखना है, उसके बाद यहाँ पर आता है। जैसे यहाँ पर मान लेते हैं कि एरिया, अगर किसी भी चीज का पूछेगा ना तो सबसे पहले आपको ध्यान क्या देना है ना कि पहले उसका फॉर्मुलेशन करना है। पहला स्टेप क्या चाहिए, उसका फॉर्मूला लिखें। कोई भी फॉर्मूला, किसी चीज का भी एरिया, देखिए कोई किसी भी चीज का एरिया हो, सबका यूनिट सेम ही होगा, ठीक ना। यहाँ देखो एरिया, तो हम एक जनरल वाला लेते हैं, लंबाई गुने चौड़ाई, अब देखो इसका फॉर्मूला जैसे ही लिखे आपको समझ में आया कि निश्चित तौर पर एरिया डेराइव फिजिकल क्वांटिटी है तो बेस से बना होगा। अब भाई अब ढूंढना आपको यह है कि कौन कौन बेस मिलकर इसको बनाया है, कौन कौन बेस क्वांटिटीज है जो एरिया को बनाया। तो देख रहे हैं कि लेंथ है और चौड़ाई भी एक तरह का क्या है, फिर से लेंथ है। तो आप एसआई यूनिट लिखना चाहते हैं एरिया का, तो जिनसे ये बना हुआ है ना उनका एसआई यूनिट लिखिए आप। फिर से रिपीट, अगर आप चाहते हैं एरिया का एसआई यूनिट तो आप एसआई यूनिट लिखेंगे किनका, जिनसे ये बना हुआ था, ये बना हुआ लेंथ से, लेंथ का एसआई यूनिट मीटर लिखेंगे। चौड़ाई भी एक तरह का क्या है, लेंथ है, इसका भी यूनिट क्या लिखेंगे, एसआई यूनिट मीटर लिखेंगे, क्योंकि एरिया का हमें एसआई यूनिट चाहिए। अगर सीजीएस चाहिए होता तो दोनों जगह सीजीएस यूनिट बैठाते, लेकिन फिलहाल क्या चाहिए, एसआई चाहिए। ये दोनों मिलकर क्या हो जाएगा, मीटर स्क्वायर। तो ये मीटर स्क्वायर किसका यूनिट हो गया, एरिया का। वही बात करेंगे वॉल्यूम, कोई भी फॉर्मूला बैठा लेंगे, किसी भी चीज का वॉल्यूम बैठा लेंगे, तो कॉमन वाला हम लोग लेते हैं लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई, याद होगा लेंथ इंटू ब्रेथ इंटू क्या, हाइट। यहां पर बात करें लेंथ, लेंथ के लिए एसआई यूनिट क्या बैठाएंगे, मीटर। चौड़ाई एक तरह का लेंथ है, चौड़ाई भी एक तरह का क्या है, लेंथ है, तो लेंथ के लिए क्या बैठाएंगे, मीटर। हाइट भी एक तरह का क्या है, लेंथ है, बैठाएंगे मीटर। ये तीनों मिलकर क्या हो गए, मीटर क्यूब। किसका एसआई यूनिट हो गया, वॉल्यूम का। क्लियर है ना। वही बात करेंगे किसका, mass density. Mass density formula होता है mass by volume, mass by volume हो गया ना। मास के लिए ओ, मास डेंसिटी का क्या चाहिए, एसआई यूनिट चाहिए। वो मास डेंसिटी का एसआई यूनिट किससे बना हुआ है, तो मास से और वॉल्यूम से। तो मास का एसआई यूनिट क्या होता है, तो याद होगा आपको केजी। अब वॉल्यूम का एसआई यूनिट अभी अभी निकाले हैं मीटर क्यूब, तो यहां बैठाएंगे, नीचे है वॉल्यूम तो नीचे ही बैठाएंगे मीटर क्यूब। आप स्टैंडर्ड हो चुके इसलिए इसको ऊपर ले चलेंगे तो क्या हो जाएगा, ये पावर माइनस में पढ़ेंगे क्या, KG per metre cube is the SI unit of mass density. Clear है। वही बात करेंगे स्पीड का। स्पीड इक्वल क्या होता है, डिस्टेंस बाय टाइम। आपको पहले से पता है कि ये स्पीड डेराइव्ड फिजिकल क्वांटिटी निश्चित तौर पर किससे बना होगा, बेस फिजिकल क्वांटिटी से बना होगा। कौन कौन सा बेस फिजिकल क्वांटिटी है भाई, तो डिस्टेंस है। डिस्टेंस एक तरह का क्या है, लेंथ है। क्या है, लेंथ, यानी कि ये लेंथ से बना हुआ और नीचे टाइम है। फिर से यूनिट लिखने चलेंगे किसका, स्पीड का। तो पहले लेंथ का लिखेंगे, क्या हो जाएगा, मीटर, और नीचे टाइम के लिए क्या लिखेंगे, सेकेंड। ये जो मीटर पर सेकेंड है किसका यूनिट हो गया, स्पीड का। कुछ आया समझ में? यहां देख लीजिए, इस तरह से आप यूनिट क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। कुछ और एग्जांपल लेते हैं हम लोग, नहीं यहां देखो, जैसे अगर हम कहते हैं वेलोसिटी, वेलोसिटी का एसआई यूनिट चाहिए अपने को, तो वेलोसिटी बराबर क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम। अभी बताया ना, जिसका भी आपको एसआई यूनिट चाहिए सबसे पहले ढूंढेंगे कि वो कौन कौन से बेस फिजिकल क्वांटिटी से बना हुआ है। तो वेलोसिटी का क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम। यही बना हुआ है किससे, डिस्प्लेसमेंट और टाइम से, और डिस्प्लेसमेंट एक तरह का क्या है, लेंथ है। तो लेंथ है, लेंथ है और टाइम से बना हुआ है। फिर से वही ड्रामा, बताओ लेंथ के लिए क्या लिखेंगे, मीटर, और टाइम के लिए क्या लिखेंगे, सेकेंड। तो ये मीटर पर सेकेंड किसका यूनिट हो गया, वेलोसिटी का। नेक्स्ट मानते हैं क्या चाहिए, मोमेंटम। क्या मोमेंटम क्या होता है, मास इनटू velocity, mass into velocity. अब बताओ मास के लिए क्या, केजी, वेलोसिटी के लिए क्या, तो अभी तुरंत निकाले क्या, metre per second, KG metre per second किसका यूनिट हो गया, मोमेंटम का हो गया। इसी तरह से और भी है, देखो यहाँ पर आगे, यहाँ एरिया, वॉल्यूम, मास डेंसिटी, इसमें से तो बहुत का बता दिए हम, ठीक ना। अब आपको क्या करना है ना कि इन सब का फिर से आपको एसआई यूनिट निकालना है और कमेंट में जवाब देना है, जरूर देना है, ताकि देखिए आप बनाएंगे, आप जवाब देंगे तो हमें भी पता चलेगा कि आप कितना सीख रहे हैं, ठीक ना। और वो आपका जो कमेंट होगा एनर्जी की तरह काम करेगा, बच्चे रिस्पॉन्स कर रहे हैं, इसलिए रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरा भी बनता है कि हम कंटिन्यू रहे और क्या चाहिए आप लोग के लिए लगातार और मतलब हाई एनर्जी के साथ आपके पास आए, ठीक ना। तो ये ध्यान रखेंगे, कमेंट जरूर करेंगे, ठीक है। ये और आपको अच्छे से पता है कि आप जिस बैच में शामिल है उसका नाम क्या है, प्रण बैच, और इसमें बहुत कुछ अभी आने वाला है और ये बार बार हम रिपीट कर रहे हैं, ठीक ना। अभी तो ये क्या जो बता जा रहा, अभी तो केवल ऐसे Physics शुरू हुआ है, बहुत कुछ मिलेगा अभी आपको, बस आप अपना पढ़ाई जारी रखें, ठीक। और हाँ, आप सब स्टूडेंट्स हैं और स्टूडेंट का काम क्या होता है, पढ़ाई करना, पढ़ाई करते रहे। All the best.